What's up guys, I hope you are doing well. I am Veer, welcome to Study Lover. आज है पंद्रह नवंबर। काफी कुछ शानदार डिस्कस करने के लिए आप लोगों के सामने, पर उससे पहले आप लोगों के लिए है यहाँ पर मैप बेस्ड एक इंटरेस्टिंग क्वेश्चन। लेक कोमो के बारे में जिक्र किया जा रहा है। यहाँ पर कहाँ पर है ये लेक और रिसेंटली अभी न्यूज में क्यों है? क्योंकि बॉलीवुड की वजह से ये न्यूज में है। <laughs> इंटरेस्टिंग है काफी, जाकर देखिएगा। लोकेशन आप लोगों को पता होना चाहिए। न्यूज में किसी भी चीज की वजह से कोई चीज क्यों ना हो, उससे रिलेटेड क्वेश्चन आप लोगों से पूछा जा सकता है, तो हल्का सा आइडिया रखिएगा। बाकी कल इसके बारे में हम लोग डिस्कस करेंगे। काफी शानदार डिस्कशन रहने वाला है। काफी कुछ आर्टिकल है यहाँ पर। पहला आर्टिकल यहाँ पर श्रीलंका के बारे में है। यहाँ पर सजेशन दिया जा रहा है राइटर के द्वारा महिंद राजपक्षे जी को, और यहाँ पर जो मैत्रीपाला सिरिसेना और जो उनकी कंट्री के पहले प्राइम मिनिस्टर रानिल विक्रमसिंघे है, तो किस तरीके से गवर्नमेंट मिलकर बनानी चाहिए, हल्का सा नजर इसके ऊपर डालेंगे। ये वाला आर्टिकल काफी शानदार आर्टिकल आप लोग बोल सकते हैं। कंपेयर करने की बात की जा रही है सबरीमाला टेम्पल हमारी कंट्री का जो केस है और जो पाकिस्तान का आसिया बीबी वाला केस है, दोनों को कंपेयर किया जा रहा है। हालांकि दोनों आर्टिकल डिटेल में डिस्कस कर चुका हूं पहले, पर यहाँ पर एक लिंक बनाने की कोशिश की जा रही है दोनों आर्टिकल के बीच में, वो वाला लिंक डिस्कस करेंगे तो आप लोगों की एक अच्छी अंडरस्टैंडिंग यहाँ पर डेवलप होने वाली है। डाइट प्लान की बात की जा रही है। आज की डेट में हमारी कंट्री में फास्टेस्ट ग्रोइंग इकोनॉमी आप लोगों को देखने को मिलती है। इसी के साथ में कई सारे एरिया में अच्छी एग्रीकल्चर प्रोडक्शन भी आप लोगों को देखने को मिलती है। उसके कंपेयर में हमारी कंट्री में जो माल न्यूट्रिशन की प्रॉब्लम है और जो लोअर वेट की प्रॉब्लम है बच्चों की, और भी कई सारी प्रॉब्लम देखने को मिलती है, उन सब मुद्दों पर जिक्र किया जा रहा है। आज का सबसे शानदार आर्टिकल का दर्जा मैं इस वाले आर्टिकल को दूंगा, डिटेल में इस वाले आर्टिकल को डिस्कस करने वाला हूं। ये वाला आर्टिकल है क्रेडिट रेटिंग एजेंसी के बारे में। देखिए, क्रेडिट रेटिंग एजेंसी के ऊपर डिपेंड करती हैं काफी कुछ चीजें। आप लोग जाकर चेक करते हैं क्रेडिट रेटिंग एजेंसी की रेटिंग कैसी है, उसके बाद में इन्वेस्टमेंट करते हैं किसी कंपनी में। पर लेकिन अगर रेटिंग ही वो घपले से या फिर गलत दी जाए तो क्या रहेगा, तो उसी के बारे में डिस्कस किया जा रहा है। आर्टिकल पर नजर डालेंगे। यहाँ पर जो ये वाला आर्टिकल है, बात की जा रही है first prime minister of India Pandit Jawaharlal Nehru ji के बारे में। बोला जा रहा है कि जिस जिस तरीके से एक टाइम पर भीमराव अंबेडकर जी को क्रिटिसाइज किया जाता था, भीमराव अंबेडकर जी की जो छवि थी वो काफी जद्दोजहद के बाद में सामने निकल कर आई लोगों के, यानी कि बहुत बहुत हिम्मत लगानी पड़ी उनकी छवि को उभारने के लिए स्कॉलर्स के द्वारा या फिर जो कॉन्स्टिट्यूशन के जो ज्ञाता है उनके द्वारा डिबेट डिस्कशन के बाद में जो उनके द्वारा यहाँ पर हमारा संविधान क्रिएट किया गया, अब जाकर हम लोग उनको रिकॉग्नाइज ढंग से करने लगे हैं। अब बात की जा रही है इनकी छवि को धूमिलित करने की कोशिश की जा रही है पंडित जवाहरलाल नेहरू जी की, ये बात राइटर यहां पर बोल रहे हैं। देखिए, अगर यहां पर बात की जाए, जैसे मैंने कल परसों भी जिक्र किया था कि कुछ पर्सनैलिटी ऐसी है हमारी कंट्री की जिस तरीके से फ्रीडम फाइटर, चाहे कोई भी क्यों ना हो, उसमें मैंने नाम लिया पंडित जवाहरलाल नेहरू का, महात्मा गांधी जी का, सरदार वल्लभ भाई पटेल जी का और भीमराव अंबेडकर जी का। तो एक बच्चे ने कमेंट किया, सर आपने भगत सिंह का नाम लेना, अपने भगत सिंह का, चंद्रशेखर आजाद, इनके नाम आपने लिए ही नहीं। देखिए, ये ऐसे थोड़ी ना है कि मैं उनका नाम नहीं ले रहा तो इसका मतलब अब तो ये थोड़ी ना कि छह के ही नाम रह गए, भगत सिंह और सरदार वल्लभ भाई पटेल या इनके नाम रह गए। इसके अलावा और भी बहुत सारे लीडर ऐसे मिल जाएंगे आप लोगों को, कम से कम ना होने भी सौ से डेढ़ सौ मिल जाएंगे, तो सबके नाम थोड़ी ना ले पाऊंगा यार। तो इस तरीके से आप लोग परेशान मत हुआ कि जी कि इनका नाम ले दिया और इनका नाम नहीं लिया गया। अगर मैं फ्रीडम फाइटर बोल रहा हूँ तो उसमें सारे फ्रीडम फाइटर कवर हो जा रहे हैं यहाँ पर, ठीक है। तो उसको आप लोग उस तरीके से मत देखा कीजिए।
कि यहाँ पर इनके बारे में ज्यादा बोला जा रहा है। तो अभी देखिए बीजेपी क्या करती है, बीजेपी अपना अलग तरीके से देखती है लीडर्स को, वो उन लीडर्स को देखती है जो कहीं ना कहीं बीजेपी को सपोर्ट करते हैं वोट बैंक में, और कांग्रेस उन लीडर को देखती है जो कांग्रेस को सपोर्ट करते हैं वोट बैंक में। पर लेकिन अगर कोई भी ऐसे आर्टिकल्स आते हैं, मेरे हिसाब से ऐसे आर्टिकल आप लोगों को न्यूट्रल तरीके से पढ़ने चाहिए, उनका कॉन्ट्रीब्यूशन आप लोगों को देखना चाहिए हमारी फ्रीडम स्ट्रगल मूवमेंट में क्या था। बाकी जो भी यहाँ पर पॉलिटिक्स खेली जा रही है उस पॉलिटिक्स से आप लोगों को साइड में रखना चाहिए, क्योंकि आज के डेट में आप लोग देखते हैं बीजेपी कंप्लीटली कोशिश कर रही है किस तरीके से कि यहाँ पर इनकी छवि जो है, जो भी यहाँ पर कांग्रेस के लीडर थे उनकी छवि को धूमिलित किया जाए। इसी तरीके से कांग्रेस ने कंप्लीट ऐसी कोशिश की है कि जो बीजेपी के लीडर हैं अपने टाइम में कि उनकी जो छवि है धूमिलित की जाए। तो ये सारा वोट बैंक है, तो इस वोट बैंक से आप लोगों को साइड में हटना है, आप लोगों को बस ये देखना है कि उनका कॉन्ट्रीब्यूशन क्या रहा है, ठीक है, कुछ गलतियां की गई हैं, कुछ अच्छे काम किए गए हैं, तो एक एनालिसिस आप लोगों को करना है, तो उस बात पर फोकस देकर आप लोगों को चलना है यहाँ पर, ठीक है। तो ज्यादा सेंटी नहीं होना है, कहने का मतलब ये है। ये वाला आर्टिकल यहाँ पर डिस्कस किया जा रहा है। ये वाला आर्टिकल you के में अभी एक केस निकल के आया, वहां पर क्या था केस, देखिए कुछ ऐसा होता है, मान लीजिए आप लोग कोई किसी को बर्थडे विश कर रहे हैं, तो आप लोग क्या करेंगे, बर्थडे के ऊपर या तो आप लोग उस इंसान की पिक्चर लगवा देते हैं, कई बार नाम वगैरह लिख देते हैं। तो ऐसी फैसिलिटी प्रोवाइड कराने की बात की जा रही थी यहाँ पर, ऐसी फैसिलिटी प्रोवाइड करानी, एक रेस्टोरेंट थे ऐसी फैसिलिटी प्रोवाइड कराते थे, पर लेकिन जब यहाँ पे जब यहाँ पे गए गे ग्रुप या फिर ट्रांसजेंडर और वो कोई अपने तरीके की कोई पिक्चर वहां पर क्रिएट कराना चाहते हैं तो रेस्टोरेंट के द्वारा मना कर दिया गया वहां पर, यानी कि एक तरीके से डिस्क्रिमिनेशन वहां पर किया गया। तो उस वो डिस्क्रिमिनेशन उनके द्वारा किया गया और जो यहाँ का कोर्ट है यू के का वो भी उसको अलग तरीके से देख रहा है, यानी कि जो एक्चुअल में केस था उसको उस तरीके से नहीं देख रहा है, डिस्क्रिमिनेशन हुआ उसको उस तरीके से नहीं, उसको उसको फ्री स्पीच की तरीके से वहां पर देखा जा रहा है। तो ज्यादा इंपॉर्टेंट आर्टिकल नहीं है ये। आप लोग यहाँ पर देखते हैं कि डिस्क्रिमिनेशन खासकर गे या फिर जो आप लोग एल जी बी टी कम्युनिटी देख सकते हैं, हर एक एरिया में आप लोगों को कहीं ना कहीं किसी न किसी रीजन की वजह से, तरीके की वजह से देखने को मिलता है, ठीक है। तो हल्का सा आइडिया आप लोग इसके बारे में रख सकते हैं। ये जो वाला आर्टिकल है दो तीन किताबों के बारे में जिक्र किया जा रहा है और जो रीडर है बोला जा रहा है उनको भी हक होना चाहिए स्कूल्स में बच्चों को कि उनको क्या पढ़ना है और क्या नहीं पढ़ना है। कई बार ऐसा होता है कि कोई किताब कंट्रोवर्सी में रहती है तो उसको हटा दिया जाता है, तो इसी के बारे में डिस्कस किया जा रहा है। हल्का सा नजर डालेंगे आर्टिकल के ऊपर। ये वाला आर्टिकल यहाँ पर शेरनी अवनी के बारे में है जिसको अभी रिसेंटली मारा गया है, नरभक्षी हो चुकी थी वो, इसके ऊपर नजर डालेंगे। काफी कॉन्ट्रोवर्सी आज के डेट में बन चुकी है। तो आइए एक एक करके आर्टिकल देखते हैं। सबसे पहले सबसे इंटरेस्टिंग आर्टिकल है जिसके बारे में आप लोगों को इंफॉर्मेशन होनी चाहिए, ये है आर्टिकल। ये आर्टिकल में आगे बढ़ने से पहले आप लोग ये देखिए कि मेल न्यूट्रिशन अलग अलग तरीके के बच्चों में किस तरीके से यहाँ पर निकल कर आते हैं। पहला यहाँ पर नॉर्मल नॉर्मल बच्चा देखने को मिलेगा, एग्जैक्ट जितना हाइट बढ़ रहा है उतना वेट बढ़ रहा है, कोई प्रॉब्लम नहीं देखने को मिल रही है, ये नॉर्मल बच्चा देखने को मिलेगा। वेस्टेड का मतलब क्या है, लो वेट है उसकी हाइट के कंपेयर में, हाइट तो अच्छी खासी हो गई है पर लेकिन दुबला पतला रह गया है, ठीक है, तो ये इसको बोलेंगे वेस्टेड, यानी कि वेट उतना नहीं है जितना होना चाहिए था हाइट के हिसाब से। स्टंट क्या है यहाँ पर, लो हाइट रह गई है एज के हिसाब से, यानी कि जितनी एज है उसके हिसाब से हाइट नहीं बढ़ी है, यानी कि थोड़ी सी हाइट जो कम रह गई है, नाटा रह गया इंसान। नेक्स्ट बोली जा रही है अंडरवेट। अंडरवेट की बात की जा रही है, लो वेट रह गया एज के हिसाब से, दोनों में कंफ्यूजन नहीं लेना है यहाँ पर। वेस्टेड की बात की जाती है, लो वेट है हाइट के हिसाब से, और यहाँ पर लो वेट है एज के हिसाब से, यानी कि एज तो बढ़ रही है पर लेकिन उतना वेट नहीं बढ़ रहा है। तो ये अलग अलग टर्म्स आप लोगों को देखने को मिलती हैं। बहुत बड़ा रोल प्ले किया जाता है यहाँ पर इन इन चीजों में, जब हम जब हम लोग खाना वगैरह खाते हैं, जो जिस तरीके का हमारी डाइट होता है उसके बारे में, ठीक है। ये क्या यहाँ पर डिटेल डेटा है, इसको अभी बाद में डिस्कस करूंगा, पहले अभी आर्टिकल के अंदर चलते हैं क्या क्या बातें डिस्कस की गई है। आर्टिकल में ये बात बोला गया है कि देखिए एक प्रॉपर प्रॉपर वे का डाइट प्लान होना चाहिए। हमारी कंट्री की फास्टेस्ट ग्रोइंग इकोनॉमी है, आप लोगों को देखने को मिलेगा कि हमारी कंट्री को यह भी बोला जाता है कि एक शाइनिंग स्टार है ऑल ओवर वर्ल्ड की इकोनॉमी में। पर लेकिन अगर बात करें हंगर और भुखमरी की कैटेगरी में, हम अब आप लोग देखने को मिलेगा एक सौ तीन रैंक है हमारी एक सौ उन्नीस में, यानी कि बिल्कुल पैंती में हम लोग पड़े हैं, बिल्कुल तलहटी में हम लोग पड़े हुए हैं। अगर बात करें ग्लोबल हंगर इंडेक्स दो हज़ार अठारह की, इंपॉर्टेंट है डेटा, इसके बारे में आप लोगों को पता होना चाहिए। डायरेक्ट भी क्वेश्चन आप लोगों का बन जाता है कि हाँ कितनी रैंक यहाँ पर रही है, तो हल्का सा आइडिया रखेगा। इसके अलावा अगर बात करें दिल्ली जो कि हमारी कैपिटल है, इस दिल्ली में कम से कम ऐसी हरकतें नहीं देखने को मिलनी चाहिए। इन जुलाई तीन गर्ल की यहाँ पर आप लोगों को देखने को मिलेगा, यहाँ पर डेथ हुई, किसकी वजह से? माल न्यूट्रिशन की वजह से। ये तो कैपिटल की बात की जा रही है जहां पर पर कैपिटा इनकम यानी कि अच्छी खासी लोगों की इनकम है, वहां पर भी आप लोगों को ये प्रॉब्लम देखने को मिलती है। अगर बात करें इंडिया में चाइल्ड मेटल जो चाइल्ड जो मेल न्यूट्रिशन है, इसकी प्रॉब्लम अगर आप लोग देखेंगे यहाँ पर तो कई तरीके से आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं। सबसे पहले तो हमारी कंट्री में ये सबसे हाई है, यानी कि आज की डेट में जो भुखमरी है और बच्चों से रिलेटेड जो प्रॉब्लम है हमारी कंट्री में सबसे ज्यादा है। इसी के साथ में प्रॉब्लम ये भी है कि हम कंट्री के इस कंट्री में तो ज्यादा है ही है, स्टेट में भी बहुत सारी प्रॉब्लम यहाँ पर निकल के आती है। यानी कि एक तो सबसे ज्यादा कंट्री में है, इसके साथ में कुछ स्टेट ऐसे है जिसमें सबसे ज्यादा है और कुछ स्टेट ऐसे है जिसमें कम है, यानी कि वेराइटी स्टेट में देखने को मिलती है। जैसे आप लोग देखते हैं अगर बात करें कुछ स्टेट जैसे कि जैसे कि बहुत ज्यादा अच्छे खासे स्टेट है हरियाणा, ठीक है, पर लेकिन अगर बात करें इकोनॉमी के पॉइंट ऑफ व्यू से तो अच्छा है और कई सारी प्रॉब्लम देखने को मिलेगी। गुजरात में भी कुछ ऐसी बातें की गई है, उदाहरण देकर समझाया गया, अभी आगे देखेंगे। अब देखते हैं यहाँ पर नेशनल फैमिली हेल्थ सर्वे दो हज़ार सोलह के हिसाब से अगर जाने, ये मैंने टर्म्स आप लोगों को इसीलिए बताई थी ताकि आप लोग इसको कनेक्ट कर सकें। स्टनिंग, इस यहाँ पर S T U N T E D stunted, तो इसको आप लोग देखिए एक बार। स्टंटेड का मतलब क्या होता है? स्टंटेड मैंने आप लोगों को भी बताया था क्या मतलब है इसका, लो हाइट रह गई है एज के हिसाब से, यानी कि एज तो ठीक है पर उसके हिसाब से हाइट नहीं बढ़ पाई है। तो इसकी जो प्रॉब्लम देखने को मिलती है हमारी कंट्री में, लो हाइट रह गई है एज के हिसाब से, देख सकते हैं आप लोग। तो यहाँ पर जो बच्चे हैं अंडर फाइव, उनमें अगर आप लोग देखेंगे तो यहाँ पर ये सिग्निफिकेंस है जो कि आज के डेट में आप लोग देखते हैं ये काफी ज्यादा है। कितनी है यहाँ पर? अड़तीस पॉइंट चार। अगर ग्लोबल में आप लोग देखेंगे तो बाईस पॉइंट नौ देखने को मिलेगा, यानी कि हमारी कंट्री में लगभग अप्रोक्सीमेटली डबल के करीब ये प्रॉब्लम देखने को आप लोगों को मिलेगी। यहाँ पर ये प्रॉब्लम है हमारी कंट्री में। अंडर वेट की बात करते हैं, लो वेट रह गए एज के हिसाब से, अगर हमारी कंट्री में देखेंगे पैंतीस पॉइंट सात है, अगर आप लोग ग्लोबल में देखेंगे तेरह पॉइंट पाँच है, यानी कि हमारी कंट्री आप लोग देखते हैं कितना ज्यादा है यहाँ पर, अगर ग्लोबल के एवरेज में नापेंगे तो ये प्रॉब्लम है। इसी तरीके से अलग अलग तरीके से कुछ डेटा और है आप लोगों के सामने। यहाँ पर स्टंटेड की बात की गई है, यहाँ तिरेपन पॉइंट तीन मिलियन, अगर बात करें अंडरवेट की उनचास पॉइंट छह मिलियन, और अगर बात करें यहाँ पर वेस्टेड की तो ये उनतीस पॉइंट दो मिलियन आप लोगों को यहाँ पर जो बच्चे हैं वो नजर आएंगे, ठीक है। वेस्टेड की मतलब होता है कि लो वेट रह गया हाइट के कंपेयर में, ठीक है। तो ये कुछ बातें हैं जो आप लोग देखते हैं, यानी कि कई सारे चैलेंज आप लोग यहाँ पर देखने को मिलेंगे। अब कुछ आगे बात करते हैं, और भी कई सारी बातें हैं यहाँ पर, जैसे प्रोस्पेरिटी तो बढ़ रही है पर लेकिन हमारी कंट्री में उसके हिसाब से जो बच्चों को मेल न्यूट्रिशन की जो प्रॉब्लम निकल के आ रही है वो भी उस हिसाब से बढ़ती हुई आप लोगों को नजर आएगी। और अगर बच्चे की हेल्थ सही नहीं है तो उसकी वजह से आप लोगों को कई सारी प्रॉब्लम देखने को मिलेगी। अगर हेल्थ सही नहीं है, कोई डिजीज हो रही है, कोई बीमारी यहाँ पर हो रही है, उसकी वजह से एजुकेशन अच्छी नहीं होगी। एजुकेशन अच्छी नहीं होगी तो वेज एंड प्रोडक्टिविटी आप लोगों को अच्छी नजर नहीं आएगी और इकोनॉमी पर डायरेक्ट इंपैक्ट पड़ेगा। यानी कि अगर आज की डेट में मेरी हेल्थ अच्छी नहीं होगी तो मेरी हेल्थ अच्छी नहीं होगी तो मेरी एजुकेशन अच्छी नहीं होगी, यानी कि मैं पढ़ नहीं पाऊंगा। अगर मैं पढ़ नहीं पाऊंगा तो मैं आप लोगों को पढ़ा नहीं पाऊंगा, तो आप लोगों को पढ़ा नहीं पाऊंगा। तो इस तरीके से आप लोग इसको कनेक्ट कर सकते हैं। मान लीजिए आप लोग कोई पढ़ नहीं रहा है, ठीक है, मान लीजिए टीचर ही बीमार है, टीचर ही नहीं पढ़ा पा रहा है, तो बच्चों की एजुकेशन अच्छी नहीं हो पाएगी, और बच्चा भी बीमार है तो पढ़ नहीं पाएगा। इस तरीके से आप लोग देखते हैं जब बच्चे खासी एजुकेशन नहीं होगी और ये प्रॉब्लम चलती रहेगी तो इंसान को अच्छा खासा इंप्लॉयमेंट नहीं मिलेगा। अगर इंप्लॉयमेंट नहीं मिलेगा तो इनडायरेक्ट वे में कंट्री की ग्रोथ नहीं होगी ढंग से। तो हर एक इंसान जिसकी आप लोग देखते हैं अलग अलग फील्ड में अलग अलग लोग काम कर रहे हैं, अगर ये लोग बीमार हो जाएं और ये लोग काम ना कर पाए तो समझ सकते हैं आप लोग इकोनॉमी की ग्रोथ पे क्या इंपैक्ट पड़ेगा। तो ये डायरेक्ट इकोनॉमी पे इंपैक्ट पड़ता है, जो आप लोग यहाँ पर इसको डायरेक्ट कनेक्ट करके अगर देखेंगे तो। नेक्स्ट बात करते हैं डेवलपमेंट के पॉइंट ऑफ व्यू से देखा जाए, गुजरात का उदाहरण दिया जाता है मॉडल स्टेट के कंपेयर में, पर लेकिन अगर आप लोग दूसरी साइड में इसको जाकर देखेंगे, अगर देखेंगे यहाँ पर जिस तरीके से इस आज की डेट में गुजरात में भी कई सारी प्रॉब्लम आप लोगों को देखने को मिलती है। न्यूट्रिशनल के पॉइंट ऑफ व्यू से अगर देखेंगे तो गुजरात का लेवल कोई ज्यादा अच्छा नहीं है, यानी कि यहाँ पर भी जो न्यूट्रिशन का लेवल है इतना ज्यादा अच्छा आप लोगों को नहीं देखने को मिलेगा। उड़ीसा लो लेवल इनकम है, पर लेकिन यहाँ पर इंटीग्रेटेड चाइल्ड डेवलपमेंट स्कीम को शानदार तरीके से, पब्लिक हेल्थ स्कीम को शानदार तरीके से यहाँ पर इंप्लीमेंट किया गया है। ट्राइबल रूरल जो यहाँ रूरल गांव वाला एरिया और पुअर और इलिटरेट जो मदर है उनको अगर आप लोग देखेंगे, खासकर जो डेवलप्ड स्टेट है हमारी कंट्री के, हरियाणा, गुजरात और पंजाब, इनकी खस्ता हालत आप लोग यहाँ पर देखने को मिलेगी। यानी कि जिन स्टेट की इकोनॉमी काफी अच्छी है वहां पर ये खस्ता हालत आप लोग यहाँ पर इनकी देखने को मिलेगी। एग्रीकल्चर और हंगर का एक काफी शानदार रिलेशन आप लोग बोल सकते हैं। हमारी कंट्री में प्रोडक्शन अच्छा है पर लेकिन लोगों तक चीजें नहीं पहुंच पा रही है। समझ सकते हैं आप लोग, हमारी कंट्री में इतना ज्यादा गेहूं आज की डेट में उगाया जा रहा है कि हम लोग बेचने के लिए भी तैयार हैं। चीनी आप लोग देखते हैं और भी कई सारे प्रोडक्ट देखते हैं, पर लेकिन एक साइड में बेच रहे हैं और दूसरी साइड में हमारी जनता को ही नहीं मिल रही है। तो ये भी काफी बड़ा रोल प्ले करता हुआ यहाँ पर नजर आता है। एग्रीकल्चर को लिंक करना चाहिए हम लोगों को न्यूट्रिशन के साथ में, ताकि हमारी जो कंट्री है उसमें जो प्रॉब्लम है उसको यहाँ पर दूर उसको यहाँ पर दूर किया जा सके। इसी के साथ में अगर बात करते हैं मेल न्यूट्रिशन की, तो देखिए ये भी आप लोगों को देखने को मिलेगा। जिस तरीके से आप लोग हरियाणा देख सकते हैं, हरियाणा में प्रॉब्लम आप लोग देखते हैं यहाँ पर जो स्टनिंग की बात की जा रही है, जो अंडरवेट की बात की जा रही है, तो ये भी अच्छे खासे लेवल की देखने को मिलेगी, जबकि हरियाणा एक अच्छा खासा स्टेट बोला जाता है हर एक तरीके से। अब बात करते हैं मध्य प्रदेश की। मध्य प्रदेश में डबल डिजिट ग्रोथ बोला जाता है अगर फूड ग्रेन प्रोडक्शन की बात करें तो, मतलब बोलते हैं कि यहाँ पर टॉप पर है मध्य प्रदेश आज के में हमारी कंट्री में।
पर लेकिन माल न्यूट्रिशन की प्रॉब्लम आप लोगों को लार्जेस्ट देखने को मिलेगी यहाँ पर, अंडरवेट बयालीस पॉइंट आठ परसेंट और स्टंट जो बच्चे हैं यहाँ पर जो ये देखने को मिलेगा इकतालीस। ये देख सकते हैं आप लोग क्या लेवल की प्रॉब्लम है यहाँ पर, यानी कि प्रोडक्शन है या अच्छी खासी इनकम है, पर लेकिन उस लेवल पर स्टेट में डेवलपमेंट नहीं है अगर हेल्थ के पॉइंट ऑफ व्यू से देखा जाए तो। तो वे फॉरवर्ड क्या बताते हैं, क्या इसका आंसर देते हैं? देखिए सबसे पहले तो आप लोगों को जो फूड प्राइस है उसको कंट्रोल करना चाहिए, यानी कि फूड प्राइस अगर लिमिटेड रहेगा तो वो सबको यहाँ पर मिल पाएगा। स्ट्रेंथन करना चाहिए आप लोगों को पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम, यानी कि जो भी आप लोग बांटते हैं यहाँ पर, जो भी दाल चावल खाने पीने का सामान बांटते हैं वो प्रॉपर वे में यहाँ पर उन तक पहुंचना चाहिए जिन तक पहुंचाना है, यानी कि ब्लैक बाजारी यहाँ पर, ब्लैक मार्केटिंग यहाँ पर नहीं होनी चाहिए, काला बाजारी यहाँ पर नहीं होनी चाहिए। इसके अलावा इनकम सपोर्ट पॉलिसी आप लोगों की होनी चाहिए, यानी कि फूड तो चीपर होना ही होना चाहिए, कम से कम जो नहीं खरीद पा रहा है उसको कम से कम सब्सिडी वगैरह या तो दीजिए आप लोग, या फिर कोई भी ऐसे स्टेप उठाइए जिससे कि वहां पर उस इंसान तक खाना पहुंच सके। गवर्नमेंट को क्या करना चाहिए, इंटीग्रेटेड चाइल्ड डेवलपमेंट प्रोग्राम, उसमें डाइवर्स फूड आप लोगों को लेकर आना चाहिए, यानी कि दाल चावल खिलाए जा रहे हैं वहां पर, ठीक है, हर एक तरीके का खाना वहां पर होना चाहिए, अच्छी खासी डाइट वहां पर होनी चाहिए। नेक्स्ट बात की जा रही है नेशनल न्यूट्रिशन मिशन जो हमारी कंट्री में अभी लॉन्च किया गया, तो ये जो लब लॉन्च किया गया इसके लिए बार बार बात निकल के आ रही है कि बजट नहीं है, तो इसके लिए आप लोगों को बजट की भी प्रोविजन अच्छे से करना चाहिए। तो ये कुछ बातें हैं जो आप लोग इसके बारे में याद रख सकते हैं, काफी इंपॉर्टेंट है ये। इस तरीके का आर्टिकल आप लोगों के सामने आ जाता है, एक कंप्लीट एनालिसिस आप लोगों के सामने जो हमारी कंट्री में प्रॉब्लम है कैसे दूर की जा सकती है और कहां कहां पर प्रॉब्लम है, पूरा एनालिसिस है आप लोगों के सामने। ओके, आगे बढ़ते हैं। कुछ क्रेडिट एजेंसी हमारी कंट्री में है जिनका नाम आप लोगों के सामने है, ये है इंडियन क्रेडिट रेटिंग इंडस्ट्रीज, ठीक है। तो यहाँ पर देखते हैं C A R E I T D. इसके अलावा यहाँ पर सेकंड है यहाँ पर O N I C R A credit rating agency, C R I S I L limited, ये आप लोगों को देखने को मिलेगा। इसके अलावा यहाँ पर देख सकते हैं आप लोग आई सी आर ए, ये है यहाँ पर S M E R A, तो Indian rating and the research private limited. तो ये कुछ रेटिंग एजेंसी है। अगर आप लोग कहीं पर इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं तो नॉर्मली आप लोग देखते हैं, बिल्कुल ऐसे समझिए, मान लीजिए आप लोगों ने कहीं एडमिशन लिया किसी कॉलेज में जाकर, तो आप लोग उसकी रैंक देखते हैं कि कॉलेज की रैंक कैसी है, यार इसकी रैंक अच्छी है यहाँ पर एडमिशन ले लेते हैं क्योंकि प्लेसमेंट भी आसानी से हो जाएगा। ये नॉर्मली बंदों के माइंड में रहता है कि हाँ इस तरीके के कॉलेज से हम लोगों को अपनी ग्रेजुएशन वगैरह कर लेनी चाहिए। इसी तरीके से अगर इन्वेस्टमेंट करना है किसी कंपनी में तो उसकी रैंकिंग देखी जाती है और रैंकिंग इनके द्वारा दी जाती है। अगर ये रैंक देने में ही कोई घपलाबाजी कर देंगे तो फिर कैसी प्रॉब्लम निकल कर आएगी आप लोग समझ सकते हैं, कहीं ऐसी जगह जाकर फंस जाएंगे जिसकी खस्ता हालत थी और वहां पर आप लोगों का पैसा भी डूब जाएगा। तो उसी के बारे में जिक्र यहां पर किया जा रहा है। तो क्या क्या बातें हैं, बोल रहा है कि पूरा खुलासा, फुल डिस्क्लोजर की बात यहां पर की जा रही है। बात की जा रही है कि अकाउंटेबिलिटी आनी चाहिए यहाँ पर जो क्रेडिट रेटिंग इंडस्ट्री है इनके अंदर, ताकि यहाँ पर जो इन्वेस्टर हैं उनका पैसा बर्बाद होने से बच सके। After I L and F S, जो एक क्राइसिस अभी इसमें निकल के आया उसकी वजह से यहाँ पर कई सारे स्टेप यहाँ पर सिक्योरिटी एंड एक्सचेंज बोर्ड जिसको सेबी बोलते हैं उसके द्वारा उठाए गए। सेबी कैसी बॉडी है, एग्जीक्यूटिव बॉडी है, कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी है या स्टैट्यूटरी बॉडी है, जाकर इसके बारे में आप लोग पढ़िएगा।
तो सेबी क्या करते हैं यहाँ पर, ये एक तरीके से यहाँ पर इस तरीके की जो चीजें हमारी कंट्री में होती हैं उनको गाइड करता है, उनके लिए प्रोविजन क्रिएट करता है कि कैसे कैसे उनको काम करना चाहिए, उसके लिए गाइडलाइन तैयार करता है। तो अभी बात क्या की जा रही है, जो क्रेडिट रेटिंग एजेंसी है वो कहीं ना कहीं एक तरीके से इन्वेस्टर की जो एक इन्वेस्टर के लिए जो एक तरीके से ट्रांसपेरेंसी बनाने में ये फेल रहे हैं आज की डेट में। तो इसीलिए यहाँ पर बात की जा रही है कि कहीं ना कहीं क्रेडिट एजेंसी को इस तरीके से यहाँ पर अपनी रेटिंग देनी चाहिए ताकि प्रॉपर वे में यहाँ पर क्वालिटी और ट्रांसपेरेंटी ट्रांसपेरेंसी मेंटेन रहे। यहाँ पर सेबी ने इसके लिए कुछ गाइडलाइन भी तैयार की है यहाँ पर, तो उन गाइडलाइन के बारे में जिक्र यहाँ पर किया जा रहा है। देखिए कहीं ना कहीं अगर कोई इन्वेस्टर इन्वेस्ट करना चाहता है तो उसके बारे में इंफॉर्मेशन होनी चाहिए पर्टिकुलर कंपनी के बारे में, और वो भी पैरामीटर ऐसे होने चाहिए ताकि वो उसको कोई प्रॉब्लम ना फेस करनी पड़े। कैश बैलेंस के बारे में, लिक्विडिटी कवरेज रेशियो या फिर access to the emergency credit line या फिर एसेट्स लायबिलिटी मिसमैच, तो ये कुछ ऐसी बातें हैं जो यहां पर इन्वेस्टर के सामने होनी चाहिए। अगर ये बातें इन्वेस्टर को प्रॉपर वे में पता है तो वो ये आइडिया लगा सकता है कि ये कंपनी सही है या ये कंपनी गलत है, इसमें इन्वेस्टमेंट करना है या इसमें इन्वेस्टमेंट नहीं करना है। पर लेकिन करते क्या है, करते ही हैं कि इनकी जो ये वाली कंडीशन है यहाँ पर इनको सही करने की कोशिश की जाती है क्रेडिट रेटिंग एजेंसी के द्वारा, और घपला चलता है अंदर ही अंदर। बात क्या की जा रही है, बात ये की जा रही है कि जो रेटिंग एजेंसी है वो देखिए उनका हिस्टोरिकल, उनको क्या करना चाहिए, एक तो उनकी हिस्टोरिकल जो उनका बैकग्राउंड रहा है, यानी कि आप लोग को ये देखना चाहिए। मान लीजिए आप लोग कोई किसी कोचिंग में जाते हैं या किसी इंस्टीट्यूट में जाते हैं, वहां पर आप लोग पढ़ने जाते हैं, अब वहां पर पढ़ने जा रहे हैं तो क्या देखेंगे आप लोग जाकर कि उसका ट्रैक रिकॉर्ड कैसा रहा है। अगर रिकॉर्ड अच्छा है, हालांकि आज के डेट में तो क्या देखने को मिलेगा, कोई कोचिंग में आप लोग कोचिंग करने जाएंगे, खरीद लेते हैं यार, टॉपर्स को खरीद लेते हैं और हर एक टॉपर्स का नाम उनकी लिस्ट में आप लोगों को देखने को मिलेगा, एक टॉपर्स का नाम हर एक कोचिंग में आप लोगों को देखने को मिलेगा। तो ये कंडीशन आज के डेट में निकल के आती है। तो वो वाली प्रॉब्लम यहां पर निकल के आ रही है, यानी कि ये पता नहीं चल पाता है कौन सा अच्छा कॉलेज है, कौन सा अच्छा कोचिंग है यहाँ पर। तो उसकी वजह से प्रॉब्लम निकल के आती है कि यहाँ पर किसमें एडमिशन लेना चाहिए, कहां पर आप लोगों को पढ़ना चाहिए, ये प्रॉब्लम निकल के आती है क्योंकि रेटिंग एजेंसी बर्बाद यहाँ पर हो चुकी है। तो इसी तरीके से यहां पर बोला जा रहा है कि आप लोगों का हिस्टोरिकल जो आप लोगों का रिकॉर्ड रहा है, यानी कि आप लोगों ने रेटिंग दी है अच्छी और वो कंपनी सही चल रही है, वो रिकॉर्ड आप लोगों को सबके सामने निकाल कर रखना पड़ेगा। और टाइम के हिसाब से आप लोगों ने कैसी रेटिंग दी है, क्या उस रेटिंग के लायक था वो इंस्टीट्यूशन जिसको आप लोगों ने वो रेटिंग दी है, तो उसके बारे में यहाँ पर जिक्र किया जा रहा है। सेबी ने देखिए बात की यहाँ पर इंप्रूव करने की ट्रांसपेरेंसी और क्रेडिबिलिटी रेटिंग एजेंसी की, और किस तरीके से यहाँ पर इनमें जो भी यहाँ पर इंफॉर्मेशन है वो अवेलेबल होनी चाहिए ताकि इन्वेस्टर जो है वो बेटर डिसीजन यहाँ पर ले सके ले सके। पर लेकिन प्रॉब्लम क्या निकल के आती है, प्रॉब्लम कई सारी आप लोगों को यहां पर देखने को मिलती है। लेटेस्ट रेगुलेशन एक हद तक तो यहां पर काम कर सकती है, पर लेकिन आज की डेट में जो स्ट्रक्चरल इश्यू है उनका क्या किया जाएगा। यानी कि कहने का मतलब यह है, एक आप लोगों ने जोक सुना होगा, एक बूढ़ा इंसान था या फिर बूढ़ी औरत, आप लोग कुछ भी ले लीजिए, मेल मेल या फीमेल, उसमें जेंडर डिस्क्रिमिनेशन करने की कोई जरूरत नहीं है। उसने बोला कि मुझे पढ़ना, वो मुझे दिखाई नहीं दे रहा है, ठीक है, मतलब मेरे से पढ़ा नहीं जा रहा है, कहने का मतलब ये है। तो वो गया एक तरीके से चश्मा लगवाने के लिए, तो चश्मा लगवाने के लिए गया कि हाँ मुझे पढ़ना सीखना है, मतलब एक तरीके से क्या था कि मुझे कम दिखाई दे रहा है, ठीक है। तो जैसे ही वो डॉक्टर के पास में पहुंचा तो डॉक्टर ने एक प्लेट दिखाई, उस पर बहुत सारे उस पर बहुत सारे लेटर लिखे हुए थे। तो उसने कहा कि इनको पढ़ के सुनाओ। तो उसने बोला, वो पढ़, उसने उससे पढ़ा नहीं गया, उसने दूसरा चश्मा लगाया, उससे फिर भी नहीं पढ़ा गया, उसने तीसरा चश्मा लगाया, फिर भी नहीं पढ़ा गया।
पर बाद में पता चला कि वो इंसान पढ़ना ही नहीं जानता था, चश्मे की क्या खतरा रह गई वहां पर। तो कहने का मतलब ये है कि जब इंसान पढ़ना ही नहीं जानता है तो चश्मा तो कोई भी लगा लो, पढ़ना थोड़ी ना जान पढ़ना थोड़ी ना समझ पाएगा वो। उसको लगा था इंसान को कि चश्मा लगाने से पढ़ना जान जाता है। तो कहने का मतलब ये है इंफ्रास्ट्रक्चर में ही अगर इशू है यहाँ पर तो आप लोग गाइडलाइन कैसी भी तैयार करते रहिए यहाँ पर, तो गाइडलाइन का कोई फायदा यहाँ पर नहीं रहेगा। चश्मा बदलते रहिए, पढ़ना थोड़ी ना जान जाएगा वो। तो पहले आप लोगों को स्ट्रक्चरल जो इशू है उनको आप लोगों को हैंडल करके चलना है, ये बात यहाँ पर बोली जा रही है। अब क्या क्या बातें हैं वो आप लोग समझिए। देखिए सबसे पहले तो कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट, अगर ये किसी की रेटिंग अच्छी देते हैं तो ये बिल्कुल ऐसी है जैसे मान लीजिए किसी मोबाइल कंपनी का आप लोग मोबाइल का रिव्यू अगर अच्छा कर रहे हैं तो वो आप कंपनी आप लोगों को पैसा देगी, ठीक है। तो इसका कहने का मतलब ये है कि अगर आप लोग रेटिंग अच्छी देंगे तो वहां से उनको कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ पैसा देखने को मिल जाएगा। कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट की वजह से भी ये रेटिंग अच्छी दे देते हैं। आगे क्या बात की जा रही है, बैरियर आप लोगों को देखने को मिलेगा कंपटीशन, नई रेटिंग एजेंसी की एंट्री यहाँ पर नहीं हो पाती है। अगर कोई नया इन्वेस्टर आना चाहता है उसमें भी कई सारी प्रॉब्लम निकल के आती है, यानी कि पुराने जो है वहीं पर वो अपना पाव गड़ा कर रखना चाहते हैं ताकि नई की एंट्री यहां पर नहीं की जा सके। ऑल्टरनेटिव रेटिंग एजेंसी अगर प्रोवाइड कराई जाए ताकि जो अवेलेबल है उनको ये दिखे कि कल को कोई नई रेटिंग एजेंसी आराम से आ जाएगी यहां पर, तो एंट्री यहां पर इजी होनी चाहिए, वो भी प्रॉब्लम देखने को मिलती है। रेटिंग एजेंसी ढंग से रेटिंग देने में फेलियर रही रही है पर फिर भी उनका बिजनेस कभी उनका धंधा कभी मंदा नहीं हुआ। यानी कि कहने का मतलब ये है रेटिंग अच्छी नहीं दी है पर धंधा प्रॉपर चल रहा है, उनका धंधा मंदा नहीं पड़ता है। रीजन आप लोगों को देखने को मिलेगा। रीजन क्या है? रीजन ये है कि ये इन्वेस्टर के जो यहाँ पर देखिए दो होते हैं, एक तो होता है इन्वेस्ट करने वाला और एक होता है जहां पर इन्वेस्ट किया जाता है। तो यहाँ पर फोकस ये किया जाता है कि किसका इंटरेस्ट इनके ऊपर ऊपर रखना है, तो जहां से इनको ज्यादा फायदा हो रहा है उसका इंटरेस्ट ऊपर रखते हैं, तो ये प्रॉब्लम यहाँ पर देखने को मिलती है। इसके अलावा अगर आप लोग यहाँ पर देखें तो पॉलिसी फ्रेमवर्क अगर यहाँ पर ईजी होगा, इनोवेशन यहाँ पर अच्छा होगा, क्रेडिट एजेंसी कोई भी यहाँ पर आए इस तरीके से अच्छी रेटिंग यहाँ पर दे, ट्रांसपेरेंसी बनाकर रखें, तो वो बातें अगर आए तो निकल के यहाँ पर कुछ सही चीजें हो सकती हैं। यानी कि इंफ्रास्ट्रक्चर में आप लोगों को चेंज करना है, बाकी जो गाइडलाइन है वो अपने आप इंप्लीमेंट फिर हो जाती है। ये था यहाँ पर आर्टिकल जिसके बारे में आप लोग आइडिया रख सकते हैं। नेक्स्ट आर्टिकल है यहाँ पर श्रीलंका की पार्लियामेंट के बारे में। तो यहाँ पर वोट गई अगेंस्ट राजपक्षे। ये राजपक्षे कौन है? राजपक्षे यहाँ पर पहले प्रेसिडेंट थे, आज के डेट में ये प्रेसिडेंट है और इन दोनों की गवर्नमेंट थी, ये है प्राइम मिनिस्टर। पर इन्होंने क्या किया इसके साथ में, इसको प्राइम मिनिस्टर बनाकर इनके साथ में गवर्नमेंट बनाने की कोशिश की गई, तो जिसकी वजह से यहाँ पर ये यहाँ पर कोर्ट में गए और यहाँ पर बोला गया कि आप लोग प्रूफ कर लीजिए मेजोरिटी किसके पास में है। तो एक तरीके से यहाँ पर जो इनकी खस्ता हालत होती है यहाँ पर नजर आई। अभी सजेशन ये दिया जा रहा है कि आप लोग इनके साथ मिलकर गवर्नमेंट चला लीजिए तो वो फायदेमंद रहेगा। तो एक अच्छा सजेशन मान सकते हैं, पर लेकिन देखते हैं कैसे क्या ये इस सजेशन को मानेंगे या फिर नहीं मानेंगे। नेक्स्ट आर्टिकल है, नेक्स्ट आर्टिकल यहाँ पर ये डिटेल में थोड़ा डिस्कस करते हैं, बात करते हैं। ये सबरीमाला टेम्पल का इशू और यह है यहाँ पर आसिया बीबी जो कि पाकिस्तान का इशू है। तो यह है पाकिस्तान का इशू और यह है इंडिया का इशू। सबरीमाला टेम्पल में पांच जजमेंट का केस, पांच जो जज थे उनका जजमेंट आया। इनमें से चार जज जज ने तो ये बोला कि दस से पचास साल की जो महिलाएं हैं उनको सबरीमाला टेम्पल, सबरीमाला अयप्पा टेम्पल में उनकी एंट्री अलाउ आप लोगों को कर देनी चाहिए, ठीक है।
और यहाँ पर ये बोला कि यहाँ पर कोई भी डिस्क्रिमिनेशन आप लोगों को नहीं करना है, ये बात बोली गई यहाँ पर। और ये सुप्रीम कोर्ट का जो डिसीजन आया इस पे यहाँ पर अमल करने की जब बात आई तो सोसाइटी में एक उबाल उठ के आया, यानी कि जो हमारी सोसाइटी है सुप्रीम कोर्ट के डिसीजन के बाद में बहुत ज्यादा प्रोटेस्ट देखने को मिला। चाहे बी जे पी की बात कर लीजिए और चाहे कांग्रेस की बात कर लीजिए, दोनों ही यहाँ पर ये बोली कि कहीं ना कहीं जो हिंदू रिलीजन है उसके ऊपर प्रहार किया जा रहा है कोर्ट के द्वारा, और ऐसी ऐसी कई सारी बातें बोली गई। यहाँ पर कहीं ना कहीं प्रोटेस्टर के साथ में जाकर खड़ी हो गई गवर्नमेंट। ये कंडीशन हमारी कंट्री में देखने को मिली। अब बात करते हैं आसिया बीबी वाला केस। आसिया बीबी वाला केस क्या है? इनके ऊपर ब्लास्फेमी यानी कि धर्म के विरुद्ध कुछ बोलने के इनके ऊपर आरोप लगाया गया है। कंडीशन क्या है? कंडीशन एक बार समझ लीजिए। आसिया बीबी एक क्रिश्चियन महिला है जो कि काफी गरीब परिवार की महिलाएं हैं, पाकिस्तान में रहती हैं। तो पाकिस्तान में क्या हुआ, ये जहां पर काम करती थी इनकी पड़ोसन भी वहां पर काम करती थी, इनके द्वारा पानी पिया गया एक गिलास से, ठीक है। तो जो ये इनका इनका धर्म दूसरा है, तो वहां पर जो दूसरी मुस्लिम महिला थी उसने उससे पानी पीने से मना कर दिया और ऊपर से इसको उल्टा सीधा भी सुनाया। तो इसी के इन्होंने भी एक आधी बातें इसके बारे में अब इनको अपोजिट में इनको बोल दी, कैसे कुछ करके, यानी कि कोई इनका कमेंट हो गया रिलीजन को भी लेकर कि तुम्हारा रिलीजन ऐसा है और तुम्हारा रिलीजन ऐसा। तो ये जो बातें यहाँ पर आई रिलीजन के नाम पर, तो यहाँ पर जो पाकिस्तान जो यहाँ पर मुस्लिम महिला थी, मुस्लिम महिला के द्वारा यहाँ पर यह बोला गया कि इनको तो हमारे जो हमारे जो मोहम्मद साहब है उनको यहाँ पर गाली दे दी गई, ठीक है। कहने का मतलब ये कि यहाँ पर हमारे रिलीजन के ऊपर इन्होंने उंगली उठाई। तो जैसे ये बात आग की तरह फैली, आप लोग जानते हैं कि पाकिस्तान में रिलीजन को कहीं ना कहीं संविधान से ऊपर माना जाता है, तो वहां पर जैसे ये आग की तरह आवाज फैली तो देखिए यहाँ पर कंडीशन ये निकल के आई कि अब क्या करना चाहिए। तो इनको जेल में ले जाया गया और यहाँ पर केस, यहाँ पर ऐसा एक्ट भी है कि अगर कोई यहाँ पर रिलीजन के खिलाफ कोई उल्टा सीधा बोलता है तो उसको यहाँ पर सजा सुनाई जाएगी। तो इनको यहाँ पर जेल में ले जाया गया और जेल में ले जाने के बाद में पहले तो लोकल कोर्ट के द्वारा इनको फांसी की सजा दे दी गई, डेथ की सजा सुनाई गई। और फिर जब आगे गया सुप्रीम कोर्ट में ये मैटर और अलग अलग वर्ल्ड एजेंसी के द्वारा यहाँ पर वर्ल्ड ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा प्रेशर बनाया गया, तो इनके खिलाफ कोई भी ऐसा सबूत नहीं मिला कि हाँ ऐसा इन्होंने कुछ बोला है और इनको रिहा कर दिया गया। जैसे ही सुप्रीम कोर्ट का डिसीजन आया रिहा करने का, पूरा पाकिस्तान में आग बबूला आग लग गई। पाकिस्तान में यह बोला जा रहा है कि इसको पकड़ो और मारो, ये कंडीशन है यहाँ पर। तो देखिए दोनों कंडीशन आप लोग समझिए, यहां पर सुप्रीम कोर्ट का डिसीजन आया, यहां पर सुप्रीम कोर्ट का डिसीजन आने से आग लग गई, और यहां पर भी सुप्रीम कोर्ट का डिसीजन आया, यहां पर भी सुप्रीम कोर्ट का डिसीजन आने से आग लग गई। हालांकि दोनों का ग्राउंड अलग अलग है, पर लेकिन कंडीशन क्या है, रिलीजन की ही बात यहां पर की जा रही है। तो कहने का मतलब यह है कि अगर आज की डेट में कोई नॉर्मल तरीके से अपने रिलीजन को फॉलो करके चलना चाहता है तो देखिए कहीं ना कहीं कोई ना कोई प्रॉब्लम तो देखने को मिलती है। इसी के साथ में सोसाइटी का एक अलग ही रवैया निकल कर आता है। एक सेक्युलर सोसाइटी हमारी ये माना जाता है, पर लेकिन जिस तरीके से एक्टिविटी हमारी सोसाइटी में देखने को मिलती है वहां पर कई सारी प्रॉब्लम आप लोगों को सामने निकल कर आएगी। घुमा फिरा के अगर आप लोग देखेंगे यहाँ पर आज की डेट में कंडीशन ये है कि सुप्रीम कोर्ट के छोड़े जाने के बाद भी ये पाकिस्तान छोड़कर नहीं जा सकती, क्योंकि गवर्नमेंट ने क्या किया, यहाँ पर गवर्नमेंट ने जो प्रोटेस्ट करने वाले थे उनके साथ में हाथ मिला लिया कि हाँ इसको बाहर नहीं निकलने दिया जाएगा। फिर से यहाँ पर कोर्ट में जाएंगे और फिर से वहां पर री फिर से यहाँ पर रीडिवीजन करने की बात करेंगे जो इनका केस निकल कर आया है।
तो आप लोग समझ सकते हैं कि बात कहां पर की जा रही है कि धर्म के मुद्दे को कितना ज्यादा उठा दिया गया आज के डेट में, इंसानियत से भी ऊपर ले जाया गया है। हमारी कंट्री में डिस्क्रिमिनेशन देखने को मिल रहा है पर महिलाओं के साथ में, महिलाओं के साथ में क्या, महिलाओं का महिलाओं के बीच में भी दस से पचास के बीच की महिलाओं का एंट्री नहीं दी जा रही है, तो महिलाओं का महिलाओं के अंदर भी यहाँ पर डिस्क्रिमिनेशन आप लोगों को देखने को मिल रहा है। तो कंडीशन कई लेवल पर खराब आप लोगों को यहाँ पर नजर आ रही है। और हाँ, अगर पाकिस्तान की बात करें तो यहाँ पर तो कंडीशन इतनी खराब है, जो लॉयर वगैरह हैं वो छोड़ के जा चुके हैं यहाँ पर। एक तरीके से जो कंट्री है, जो सुप्रीम कोर्ट के जज है, उनको भी काफी खतरा है, क्योंकि कई सारे लोग यहाँ पर इनके केस में मारे जा चुके हैं। तो समझ सकते हैं आप लोग कि क्या हालत होगी वहां पर, ये आप लोग एक आइडिया लगा सकते हैं इन सिचुएशन से ही। नेक्स्ट यहाँ पर बात की जा रही है, ये है शेरनी, जो कि जिसका नाम था अवनी। अवनी को यहाँ पर मारा गया क्योंकि वो नरभक्षी बन चुकी थी। तो अभी यहाँ पर कई सारी बातें बोली जा रही हैं। देखिए, सबसे पहले तो जहां पर ये रहते हैं, जो टाइगर वगैरह हैं जहां पर रहते हैं, तो सबसे पहले तो आप लोगों को इनके रहने की जगह को प्रोटेक्ट करना चाहिए। दूसरा, आज की डेट में जो प्रॉब्लम निकल कर आ रही है वो आ रही है खाने की प्रॉब्लम निकल कर। दो चीजें आप लोग यहाँ पर समझ सकते हैं। एक तो है जो यंग टाइगर है, ठीक है, वो क्या करेगा, वो अपना शिकार ढूंढ लेगा, वो कुछ भी हिरन खरगोश जो भी उसको मिलेगा वो उसको खा लेगा आराम से, ठीक है, जो भी जंगल में उसको मिलेगा। एक है यहाँ पर जो थोड़ा सा ओल्ड, यानी कि जो बूढ़ा हो चुका है, वो टाइगर आप लोगों को देखने को मिलेगा, शेर या शेरनी। उसका क्या है, वो देखिए यहाँ पर शिकार नहीं कर सकता, ज्यादा तेजी से भाग नहीं सकता, तो उसके लिए आसान शिकार क्या हो जाता है, आसान शिकार हो जाता है इंसान, यानी कि वो नरभक्षी बन जाता है। इंसान को पकड़ना ज्यादा आसान है एज कंपेयर टू अगर हिरन की बात की जाए तो। तो ऐसे आप लोग समझ सकते हैं। तो इसीलिए यहाँ पर कई सारे ऐसे नरभक्षी टाइगर पर बन जाते हैं जो कि यहां पर जिनकी एज ज्यादा हो जाती है। पर लेकिन आज की डेट में कंडीशन ऐसी भी देखने को मिल रही है, आसान टारगेट को देखते हुए यहां पर जो यंग टाइगर हैं वो भी नरभक्षी बनते हुए नजर आ रहे हैं। क्यों? क्योंकि उनके लिए फूड की जो अवेलेबिलिटी है वो फॉरेस्ट में देखने को मिलती नहीं है, और दूसरी साइड में फॉरेस्ट भी यहां पर काटे जा रहे हैं, जंगलों को खत्म किया जा रहा है, तो और क्या करेंगे, वो शहरों में आएंगे, तो शहरों में आएंगे तो लोगों को खाएंगे। तो इस तरह की कंडीशन यहाँ पर निकल के आ रही है। तो यहाँ पर क्या किया गया, इसको मारा गया, जो टाइगर अवनी थी, तो जो टिग्रिस अवनी थी उसको मारा गया शेरनी को। तो फिर यहाँ पर काफी सारा प्रोटेस्ट देखने को मिला। प्रोटेस्ट क्या किया गया, किस तरीके से आप लोग इनको नहीं मार सकते, तो जो भी यहाँ पर इन्वायरमेंट को प्रोटेक्ट करने वाले या फिर जानवरों को, जानवरों की जो राइट की जो जो जानवरों के जो राइट है उनको प्रोटेक्ट करने वाले लोग काफी यहाँ पर सामने निकल कर आए। तो इशू काफी बढ़ गया इसको लेके हुए कि आप लोगों को ऐसे नहीं मारना चाहिए था, क्योंकि एक तो आप लोग इनका जो हैबिटेट है उसको खत्म कर रहे हैं, वहां पर खाने के लिए कुछ है नहीं, अगर वो फिर इंसानों को खा रहे हैं तो फिर आप लोगों को प्रॉब्लम हो रही है, आप लोग जो सब कुछ उनका छीन रहे हैं उसके उसका कुछ नहीं है। तो इस तरीके से यहाँ पर इस इशू को देखा जा रहा है। तो महाराष्ट्र में था यह मुद्दा जिसके बारे में आप लोग आइडिया रख सकते हैं। ओके, आगे बात करते हैं, यहाँ पर कुछ किताबों के बारे में बात की जा रही है। The burning forest, यहाँ पर ये वाली किताब आप लोग देखने को मिलेगा, बस्तर वाले रीजन में माओइस्ट माओइस्ट से रिलेटेड है। वही I am Hindu, ये वाली किताब है, ठीक है। इनके राइटर के भी नाम आप लोगों को याद रखने हैं। तो जो पहली किताब है यहाँ पर ये है, इसके राइटर है यहाँ पर नंदिनी सुंदर, और दूसरे के यहाँ पर यह है कंचा लिहाई इलाही, ठीक है, और इनके भी सेम राइटर हैं। यह है बफेलो नेशनलिज्म। तो कुछ ऐसी किताबें हैं जो कि कंट्रोवर्सी में आ जाती हैं, किसी पर्टिकुलर एरिया में जाकर ये कुछ पर्टिकुलर एरिया में कंट्रोवर्सी की रीजन की वजह से तो क्या होता है, कॉलेजेस में इन किताबों को बैन कर दिया जाता है, सिलेबस से हटा दिया जाता है, ऐसी बातें देखने को मिली कई बार। तो इसी के बारे में यहाँ पर जिक्र किया जा रहा है कि कॉलेज के जो स्टूडेंट्स हैं उनके उनके ऊपर यहाँ पर एक तरीके से कौन सा मटेरियल उनको पढ़ना है, कौन सा रीडिंग मटेरियल उनके लिए अच्छा है, कुछ सेलेक्टिव उनके पास भी यहाँ पर एक राइट होना चाहिए। तो इस तरीके की बातें यहाँ पर बोली जा रही है। बाकी कोई ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, कुछ किताबें हैं जिनका नाम आप लोग याद रख सकते हैं। ओके, आइए अब आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट यहाँ पर बात की जा रही है राफेल डील के बारे में। राफेल डील में सुप्रीम कोर्ट का भी बातें की गई यहाँ पर। तो यहाँ पर जो सेंटर ने जो पहले बातें की गई थी, तो कल ही यहाँ पर डिसीजन आया, कई सारी बातें निकल कर आई। जो पहले बातें सेंटर के द्वारा की जा रही थी वो सारी बातें यहाँ पर कहीं ना कहीं उनका स्टैंड चेंज होता हुआ नजर आया। पहले बोला गया था कि फ्रांस की जो गवर्नमेंट है, ये बोला गया था कि गवर्नमेंट ने पहले क्या बोला था कि फ्रांस की गवर्नमेंट गारंटी दे रही है यहाँ पर डील की। अब बोल रहा है कि कोई भी सॉवरन यहाँ पर गारंटी देखने को नहीं मिल रही है। पहले बोला गया था कि यहाँ पर जो डिफेंस प्रोक्योरमेंट करना है यहाँ पर, ये बोला गया था कि अनाउंसमेंट किया गया था बिफोर प्राइम मिनिस्टर अनाउंसमेंट। अब बोला गया कि ये प्राइम मिनिस्टर के टाइम पर ही अनाउंसमेंट किया गया था। आगे बोला जा रहा है कि यहाँ पर जो कॉस्ट थी बेसिक एयरक्राफ्ट की वो छह सौ सत्तर थी, छह सौ सत्तर करोड़ थी। अब जब बात अब जब बात निकल के आ रही है तो यहाँ पर लगभग आप लोगों को सोलह सौ करोड़ देखने को मिल रही है। तो बहुत सारी ऐसी बातें यहाँ पर सामने निकल कर आ रही है जो पहले अलग बोला गया था, अब जो स्टेटमेंट यहाँ पर चेंज आ रही है। तो ये हर एक लेवल पर आप लोगों को देखने को मिल रही है। पहले यहाँ पर बोला गया था एच ए एल यहाँ पर पार्टिसिपेट करिए इस डील में, अब बात निकल के आ रही है कि यहाँ पर एच ए एल इसमें पार्टी नहीं है। तो देखने को ये मिलेगा कि कहां कहां पर कितना झूठ बोला जा रहा है। कहने का मतलब यही है, आप लोगों को याद रखने की जरूरत नहीं है, कोई भी एग्जाम में आप लोगों से नहीं पूछा जा रहा है, ठीक है। पर ये आप लोग राफेल डील के बारे में आप लोगों को पता होना चाहिए। राफेल डील यहाँ पर फ्रांस के साथ में है, किस किस तरीके से यहाँ पर ये कंट्रोवर्सी है, तो ये इसके बारे में आप लोगों को पता होना चाहिए। और पता कहाँ करना है, डिटेल में डिस्कस किया गया, स्पेशल वीडियो आप लोगों के लिए बनाई गई है, अभी रिसेंटली भी शेयर की थी, जाकर सर्च कर सकते हैं राफेल डील बाय veer, आप लोगों को देखने को मिल जाएगी और उसको आप लोग देख लीजिएगा। ओके, नेक्स्ट यहाँ पर कम्युनिकेशन सैटेलाइट की बात की जा रही है, जी सेट ट्वेंटी नाइन काफी शानदार तरीके से यहाँ पर ये छोड़ा गया, तो आप लोगों को हल्का सा आइडिया इसके बारे में होना चाहिए। हालांकि गाजा साइक्लोन की वजह से बोला जा रहा था कि प्रॉब्लम आने वाली है, पर श्री हरिकोटा से फिर भी इसको शानदार तरीके से G S L V mark three D two के द्वारा यहाँ पर इसको छोड़ा गया, ठीक है। कम्युनिकेशन सैटेलाइट है इसरो के द्वारा। ओके, आगे चलते हैं। आगे बात की जा रही है ग्यारह दिसंबर से यहाँ पर हमारी कंट्री में विंटर सेशन स्टार्ट होने वाला है। कितने सेशन होते हैं हमारी पार्लियामेंट में, क्या आप लोगों को पता है? नहीं पता है तो जाकर जाकर देखिएगा। इसके अलावा आप लोगों को यह बताना है कि सबसे बड़ा सेशन कौन सा होता है, सबसे छोटा सेशन कौन सा होता है, यानी कि आप लोगों को यहाँ पर इनका घटता हुआ क्रम लगाना है, सबसे बड़ा डे वाइज और फिर छोटा और फिर छोटा। इसमें अभी जो मुद्दे रहने वाले हैं, असेंबली पोल के जो रिजल्ट आए वो, राफेल डील, राम मंदिर की जो बात की जा रही है, काफी कुछ यहाँ पर देखने को मिलने वाला है इस सेशन के। तो यहाँ काफी मतलब सर्दी में काफी गर्म भरा ये सेशन रहने वाला है, ये आप लोग बोल सकते हैं। गहलोत जी और सचिन जी के बीच में बोला जा रहा है लड़ाई हो रही है राजस्थान में इलेक्शन को लेकर। राजस्थान में अभी इलेक्शन है, राजस्थान में इलेक्शन है, आप लोगों को मध्य प्रदेश में इलेक्शन देखने को मिलेंगे और छत्तीसगढ़ में, ठीक है। इसके अलावा तेलंगाना और मिजोरम, ये आप लोग जानती हैं। तो यहाँ पर अभी राजस्थान की बात की जा रही है तो गहमा गहमी देखने को मिल रही है अभी दोनों के बीच में। तो कुछ ये बोल रहे हैं कि कांग्रेस के द्वारा कांग्रेस में लड़ाई है और कुछ ये बोल रहे हैं बी जे पी के द्वारा ये लड़ाई लगाई जा रही है, फिर अफवाहें उड़ाई जा रही है। हल्का सा आइडिया रख सकते हैं। रुपये की वैल्यू जो है ठीक ठाक कंडीशन में हो जाती है जैसे यहाँ पर क्रूड ऑयल की वैल्यू जो है वो डिक्रीज होती है। तो बैरल जो यहाँ पर क्रूड ऑयल की वैल्यू है यहाँ पर ये पैंसठ रुपए के लगभग आ गई है। ऐसे ही पॉइंट फाइव परसेंट की जो इंप्रूवमेंट यहाँ पर आप लोगों को रुपी के अंदर देखने को मिलेगी। ओके, ये आप लोग हल्का सा आइडिया रख सकते हैं। नेक्स्ट बात की जा रही है यहाँ पर, ये भी काफी इंपॉर्टेंट है, ये आप लोग देखते हैं यहाँ पर दो दो कंपनी की बात की जा रही है। तो यहाँ पर चालीस परसेंट शेयर खरीदने की बात की जा रही है एजिज इंटरनेशनल इंश्योरेंस एनवी के द्वारा। किसकी ये बात की जा रही है? रॉयल सुंदरम, ये जनरल इंश्योरेंस कंपनी है, ठीक है। एक यहाँ पर देख सकते हैं आप लोग तो किस तरीके से यहाँ पर ये कंपनी के बीच में डील है चालीस परसेंट की, तो हल्का सा आइडिया आप लोग इसके बारे में रख सकते हैं। नेक्स्ट आप लोगों से क्वेश्चन पूछा गया था, ये था लेप्टिव सी, ठीक है। तो ये आप लोगों के सामने ये आप लोग देखते हैं यहाँ पर इसकी लोकेशन आर्टिक ओशन के अंदर। ओके, बाकी ये क्वेश्चन मैंने आप लोगों से पूछे थे तो काफी शानदार तरीके से आंसर दिए गए हैं यहाँ पर अनुभव प्रकाश के द्वारा, आप लोग देखते हैं यहाँ पर। तो चिल्ड्रंस डे जो ये फोर्टीन ऑफ नवंबर को सेलिब्रेट किया जाता है। पिक्चर जो दिखाई थी उसमें राहुल गांधी थे। लेप्टिव सी मैं आप लोगों को ऑलरेडी बता चुका हूं। मालाबार एक्साइज ये रिसेंटली जो देखने को मिली ये फिलीपीन में आप लोगों को देखने को मिली, खासकर इन गुआम आइलैंड, ठीक है। इसके अलावा अगर बात करें फिफ्टीन फाइनेंस कमीशन के जो चेयरमैन है यहाँ पर ये है एन के सिंह। ओके, नेक्स्ट मैंने आप लोगों से दीपोत्सव के बारे में पूछा था, ये अयोध्या में अभी यहाँ पर आप लोगों को देखने को मिल रहा है, जिसमें साउथ कोरिया की फर्स्ट लेडी भी यहाँ पर पार्ट थी। ओके, अच्छा, साउथ कोरिया और नॉर्थ कोरिया को डिवाइड करने वाली लाइन का नाम आप लोगों को पता है, उसके बारे में हल्का सा जाकर आप लोग देख सकते हैं। तो ये था टोटल आज का हमारा डिस्कशन। लेक्चर कैसा लगा, पसंद आया तो लाइक कीजिए, नहीं पाया तो डिसलाइक कीजिए। डिसलाइक किया कमेंट बॉक्स में जरूर बताइए। इसके अलावा आसपास सफाई रखिए, पानी और पेड़ पौधों को सेव कीजिए, पॉलिथीन प्लास्टिक वगैरह बिल्कुल यूज नहीं करना है। आज के लिए इतना ही, मिलता हूं नेक्स्ट लेक्चर में। दो की होगा आप लोग क्वेश्चन का, उसको भी इंजॉय आप लोग कर सकते हैं। तब तक के लिए जय हिंद।